नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल Sainik Suvidha पर। साथियों, बहुत सारी वैकेंसियां निकल कर आ रही हैं। देखिए, एक्स सर्विसमैनों के लिए ये CGL में जो कुछ वैकेंसियां निकली हैं, जिसका मतलब होता है कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल भर्ती। देखिए, इसका नोटिफिकेशन निकला है 23/12/2021 को ये नोटिफिकेशन निकला हुआ है। देखिए, मैं अभी इसको खोल रहा हूँ। देखिए, इसमें क्या है पूरी जानकारी, इसके बारे में सब कुछ बताऊँगा मैं तुम्हें। एक्स सर्विसमैनों को क्या पात्रता और क्या शर्तें होती हैं, इनके सभी के बारे में सब वीडियो में आपको बताऊँगा। दोस्तों, इससे पहले आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों में शेयर करें। देखिए दोस्तों, ये नोटिस निकल कर आ रहा है। तो date of submission online application यानी कि 23/12/2021 से ये स्टार्ट है और 23/1/2022 तक को ये इनकी लास्ट डेट है दोस्तों भरने की, last date of the time of the online application. तो ये देखिए 23/1/2022 तक ये 23/30 ओवर तक क्लोज हो जाएंगी। इसके लास्ट डेट जो है, जो ऑनलाइन फीस पेमेंट की है, ये 25/1/2022 है, 2330 ओवर तक रहेगी ये। और उसके बाद लास्ट डेट जो है जनरेशन ऑफलाइन चलान। अगर हम ऑफलाइन फीस जमा करते हैं दोस्तों इसकी किसी बैंक में चलान के द्वारा, तो ये 26/1/2022 को 2330 ओवर तक का इसका लास्ट समय है दोस्तों। Last date of payment challan during working hours bank, यानी कि बैंक के जो वर्किंग आवर्स इसमें रहेंगे 27/1/2022 तक रहेंगे दोस्तों। इसमें लास्ट डेट जो रहेगी, आपकी विंडो जो खुलेगी वो करेक्शन के लिए, जो आपको अगर कोई करेक्शन करना है तो 28/1/2022 से 1/2/2022 तक करेक्शन कर सकते हैं। उसके बाद ये विंडो बंद कर दी जाएगी। और जो शेड्यूल है कंप्यूटर बेस्ड जो इसका एग्जाम होगा टायर 1 का, तो अप्रैल 2022 में होगा इसका प्रथम पेपर जो होगा दोस्तों। और लास्ट डेट जो टायर एग्जामिनेशन की है तो वो डिस्क्रिप्टिव पेपर होता है जिसका, या पेपर टायर थर्ड होता है, तो उनके बाद में बता दी जाएगी। अभी इसकी डेट आई नहीं है, इसके लिए बाद में डेट इसकी घोषित करी जाएगी। और देखिए दोस्तों, ये क्या इसमें कितने पोस्ट हैं और कौन से डिपार्टमेंट में है और किस ग्रुप के हैं, तो दोस्तों उन्हीं सब के बारे में मैं अभी आपको बता रहा हूँ। देखिए, सबसे पहला पोस्ट है इसमें असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर का है ये, Indian audit and account department under C&AG। ये ग्रुप बी का पोस्ट है दोस्तों और ये 18 से 30 साल इसमें आपकी एज रहेगी। अगला पोस्ट है दोस्तों असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर का, Indian audit and accounts department under C&AG। ये भी ग्रुप बी का गजेटेड पोस्ट है दोस्तों, इसमें 18 से 30 साल उम्र रहेगी। Assistant section officer central secretariat service, तो ये ग्रुप बी का पोस्ट है दोस्तों, इसमें 20 से 30 साल उम्र आपकी होगी।
Assistant section officer intelligence bureau, जिसे ग्रुप बी का पोस्ट है, इसमें भी 18 से 30 साल एज रहेगी। अगला पोस्ट है assistant section officer ministry of railway, ये भी ग्रुप बी का पोस्ट है, इसमें भी 20 से 30 साल उम्र होनी चाहिए। Assistant section officer ministry of external affairs, ये ग्रुप बी का पोस्ट है, इसमें 20 से 30 साल आपकी एज होनी चाहिए। असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर AFHQ, ये ग्रुप बी का पोस्ट है, इसमें भी 20 से 30 साल एज होनी चाहिए। Assistant section officer ministry of electronics and information technology, इसमें ये भी ग्रुप बी का पोस्ट है, इसमें भी 18 से 30 साल उम्र होनी चाहिए। असिस्टेंट मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट ऑर्गेनाइजेशन, ये ग्रुप बी का पोस्ट है, इसमें 20 से 30 साल उम्र होनी चाहिए। Assistant section officer other ministry department organisation, ये ग्रुप बी का पोस्ट है, इसमें 18 से 30 साल उम्र होनी चाहिए। तो ये दोस्तों इस अब तक मैंने जो आपको बताए हैं ये आपके ग्रुप बी के गजेटेड पोस्ट थे। तो दोस्तों इसमें आपको सिर्फ एज रिलैक्सेशन मिलेगा, बाकी मेरिट बेस पर आपको कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा। लेकिन अभी जो मैं बता रहा हूँ आपको ग्रुप सी के जो पोस्ट हैं वे जो है अपने exservicemen के लिए हैं, उनमें इसको exservicemen का 10% कोटा मिलेगा, पूरा बेनिफिट मिलेगा। और सेना का जो एक्स ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट है वो भी इसमें काम करेगा दोस्तों, उससे आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। देखिए इंस्पेक्टर ऑफ इनकम टैक्स, ये CBDT group C का पोस्ट है, इसमें ये आपको 18 से 30 साल चाहिए। बाकी जो एक्स सर्विसमैनों को रिलैक्सेशन होता है वो आपको मिलेगा ही है, लेकिन ये इतनी सिविलियन के लिए है, exservicemen के लिए जो रिलैक्सेशन होता है मैं लास्ट में आपको बताऊंगा। Inspector CGST and central excise CBIC, ये ग्रुप बी का पोस्ट है दोस्तों, ये 18 से 30 साल इसमें उम्र है। इंस्पेक्टर प्रिवेंटिव ऑफिसर CBIC, ये ग्रुप बी का पोस्ट है, इसमें 18 से 30 साल एज रहेगी। इंस्पेक्टर CBIC group B का पोस्ट है, 18 से 30 साल उम्र रहेगी। Assistant enforcement officer directorate and enforcement department revenue, ये ग्रुप बी का गजेटेड पोस्ट है, इसमें भी 18 से 30 साल उम्र रहेगी। Sub inspector central bureau of investigation, ये ग्रुप बी का पोस्ट है दोस्तों, इसमें 20 से 30 साल आपकी उम्र रहेगी। इंस्पेक्टर पोस्ट जो है डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट, ये ग्रुप बी का पोस्ट है, इसमें 18 से 30 साल आपकी उम्र रहेगी। Inspector central bureau of narcotics, इसमें ग्रुप बी का पोस्ट है, इसमें 18 से 30 साल आपकी उम्र रहेगी। Assistant superintendent Indian coast guard है इसका डिपार्टमेंट, इसमें ये ग्रुप बी का पोस्ट है, इसमें 18 से 30 साल आपकी एज रहेगी। Assistant other ministry department organisation, ये ग्रुप बी का पोस्ट है, इसमें 18 से 30 साल आपकी एज रहेगी। Assistant divisional accountant Office under C&AG group B का पोस्ट है दोस्तों, 18 से 30 साल तक आपकी एज होनी चाहिए। ये अगला पोस्ट है सब इंस्पेक्टर का, इसका डिपार्टमेंट है दोस्तों नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी। ये ग्रुप बी का पोस्ट है, इसमें 18 से 30 साल आपकी एज होनी चाहिए। और इसका अगला पोस्ट है दोस्तों जूनियर स्टैटिस्टिकल ऑफिसर, ये ग्रुप बी का पोस्ट है और एज इसमें 18 से 32 साल आपकी होनी चाहिए। और ये अगला पोस्ट है statistical investigator grade second, registrar general of India का पोस्ट है और इसकी ग्रुप बी का पोस्ट है, 18 से 30 साल आपकी एज होनी चाहिए। अगला है ऑडिटर का, ऑफिस अंडर C&AG, ये ग्रुप सी का पोस्ट है, इसमें 18 से 27 साल आपकी उम्र होनी चाहिए। अगला पोस्ट ऑडिटर का है दोस्तों, अदर मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट का है, ग्रुप सी का पोस्ट है, 18 से 23 साल आपकी इसमें उम्र होनी चाहिए दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, अभी अब अगला पोस्ट मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये है दोस्तों अगला पोस्ट ऑडिटर का, अंडर ऑफिस अंडर CGDA, ये ग्रुप सी का पोस्ट है, इसमें 18 से 27 साल आपको उम्र चाहिए। इसके बाद अगला पोस्ट है आपका अकाउंटेंट का, ऑफिसर अंडर C&AG, ये ग्रुप सी का पोस्ट है, इसमें भी 18 से 27 साल एज चाहिए। इसके अलावा अगला पोस्ट जो है अकाउंटेंट जूनियर अकाउंटेंट का पोस्ट है, ये अदर मिनिस्ट्री ऑफ डिपार्टमेंट में का पोस्ट है और इसमें ग्रुप सी में 18 से 27 साल इसमें भी आपको एज चाहिए। इससे अगला जो पोस्ट है आपका senior secretariat assistant upper division clerk का है दोस्तों, ये ministry of electronics and the information technology का पोस्ट है, ये ग्रुप सी का पोस्ट है, उसमें 18 से 27 साल आपकी एज होनी चाहिए। अगला पोस्ट है दोस्तों senior secretariat assistant upper division clerk, दोस्तों इसमें central government of office ministry other CS cadres के लिए है, ग्रुप सी का पोस्ट है, 18 से 27 साल इसमें आपकी एज होनी चाहिए। अगला पोस्ट है टैक्स असिस्टेंट का, CBDT department में ग्रुप सी का पोस्ट है, इसमें आपकी एज 18 से 27 साल होनी चाहिए। अगला पोस्ट है दोस्तों टैक्स असिस्टेंट का, CBIC group C का पोस्ट है, 18 से 27 साल इसमें आपकी एज होनी चाहिए। इसके अलावा अगला पोस्ट है सब इंस्पेक्टर का, central bureau of the narcotics, ये ग्रुप सी का पोस्ट है, इसमें आपकी 18 से 27 साल एज होनी चाहिए दोस्तों। तो दोस्तों ये सब पोस्ट जो थे इसमें मैंने आपको एज बता दिया है और अभी मैं जो इनकी एज लिमिट के बारे में बताऊंगा, जो अपने सर्विसमैन अब आइए उनसे क्या डॉक्यूमेंट चाहिए और आपको कितनी एज चाहिए, तो उसके बारे में अभी आपको बताऊंगा। अभी देखिए जैसे SC ST है तो इसमें तो 5 साल एज रिलैक्सेशन रहेगा SC ST वालों को, OBC वालों को 3 इयर्स का रहेगा। PWD जो है अनरिजर्व वाले हैं उनको 10 साल का रहेगा। PWD OBC जो है उनको 13 साल का रहेगा, यानी कि ये जो फिजिकल हैंडीकैप्ड वाले होते हैं। PW SC ST वाले हैं इनको 15 साल का रहेगा। और जो exservicemen है तो उन्होंने 3 इयर्स प्लस उन्होंने जितनी नौकरी की है उनकी एक्चुअल उम्र से काटने के बाद में जो बचेगी वो मिलेगा। बाकी उनको अपनी कैटेगरी के हिसाब से जो एज रिलैक्सेशन मिलता है वो तो उनको मिलेगा ही, लेकिन ये 3 साल का प्लस उन्होंने जितनी नौकरी की है वो आपकी एक्चुअल एज में से निकाल दिया जाएगा दोस्तों। तो ये देखिए दोस्तों, अभी defence personnel disable in operation during, यानी कि कोई ऑपरेशन के दौरान कोई अगर कैटेगरी हो जाता है तो उनका जो 3 साल का जो रिलैक्सेशन इसमें अलग से दिया जाएगा। तो डिसेबल जो ऑपरेशन में किसी ऑपरेशन के दौरान कोई डिसेबल हो जाते हैं SC ST वाले हैं, उनको SC ST वालों को 8 साल का दिया जाएगा दोस्तों। और देखिए दोस्तों, ये सिविलियन के लिए है। अभी आगे मैं तो ग्रुप सी पोस्ट के लिए सिविलियन के लिए एडिशनल रिलैक्सेशन जो है अलग अलग सिविलियन के लिए, सेंट्रल गवर्नमेंट वालों के लिए। लेकिन मैं अभी आपको जो है ये दिखाता हूँ विडोज डिकवर्ड वुमेन हो, तो यानी कि ये विडोज होती हैं, विधवाएँ होती हैं विडोज की, उनके लिए, और जो अपना जिसका अपना तलाकशुदा होती है उनके लिए 35 साल उम्र है इसमें। और दूसरी ये भी तलाकशुदा और SC ST वाली जो होती है तलाकशुदा होती है, विडोज होती है, उनके लिए 40 साल उम्र इसमें दी गई है। और अभी देखिए मैं exservicemen के बारे में आपको थोड़ा सा आगे और दिखाता हूँ। देखिए exservicemen वो ऑलरेडी सिक्योरिटी इसका CND post, यानी कि exservicemen जो है सी और जो डी ग्रुप के जो पोस्ट है उनके लिए तो ऑलरेडी रहते हैं, उसमें फार्म भर सकते हैं। और उसके लिए जो आपका जो आर्मी का एक्स ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट होता है उसमें वह चलता है आपका सारे उसमें। ये देखिए इनका एडवर्टाइज नंबर इसमें दिया गया है नीचे, ये नंबर इसमें जो शो हो रहा है देखिए 36034/1/2014, ये आपका जिसका लेटर नंबर जिसके अनुसार आप भर सकते हैं। और दोस्तों exservicemen आर्म फोर्स यूनियन, अच्छा ये तो मैंने आपको बता ही दिया है। तो इसमें नीचे आपको exservicemen की परिभाषा दी गई है, exservicemen क्या होता है। तो ये अभी अपना paramilitary force, army, air force होती है वगैरह, इनके सभी के जो रिटायरमेंट होते हैं वो सभी exservicemen की कैटेगरी में आते हैं। और जो भी पेंशन ले रहे हैं या किसी रिक्रूट से अब डिसेबल हो गए हैं, डिसेबल exservicemen है, वो भी उसकी श्रेणी में आते हैं। कम से कम 5 साल नौकरी आपने इंडियन आर्मी में की होगा, या आप डिसेबिलिटी पेंशन ले रहे हो, आपको कोई मेडिकल कैटेगरी हो तो वो भी इसकी श्रेणी में आते हैं दोस्तों। और आपका मैट्रिकुलेशन जो exservicemen 10वीं करे हुए हैं और उन्हें इंडियन एयरफोर्स से रिटायर आए हैं, आर्मी स्पेशल सर्टिफिकेट मिला हुआ है, तो उसके लिए वो उसमें ग्रुप सी के पोस्टों में जिसमें ग्रेजुएशन की ज़रूरत होती है वहाँ पे वो अप्लाई कर सकते हैं सभी को। वो पूरे अप्लाई करने के लिए उसमें कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है अप्लाई करने में, उनको सभी को ऑथराइज अप्लाई करना। और एज रिलैक्सेशन जो एक्स सर्विसमैन के जो डॉटर है, सन है, उनको नहीं दिया जाएगा दोस्तों, इसमें किसी को उसका कोई फ़ायदा नहीं दिया जाएगा दोस्तों। अभी मैं आपको फ़ोटो के बारे में दिखाता हूँ। इसमें जो हम अपने फ़ोटो अपलोड करेंगे उसके लिए कुछ इन्होंने इंस्ट्रक्शन दिए हैं किस तरह का फ़ोटो होना चाहिए। अगर उस तरह का फ़ोटो नहीं होगा तो उसमें हमें ये हमारा वो कर दिया जाएगा। और ये देखिए एक नोटिस और दिया हुआ है उसमें, undertaking of the given by the ex serviceman के लिए। दोस्तों जिस टाइम पे हम अपना पूरी प्रक्रिया पूरी होने के बाद में और अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाते हैं तो सर्टिफिकेट हमको भर कर ले जाना होगा। इसमें अपनी पूरी डिटेल में आपका डिक्लेरेशन सर्टिफिकेट जिसे बोलते हैं वो है। इसमें अपना पूरा सारी चीज़ें, डिस्चार्ज बुक का नंबर, डिस्चार्ज आपकी यूनिट वगैरह सारा पूरा इसमें एड्रेस होगा, ये आपको ले जाना होगा, ये सभी इसी में ले जाना होगा उस टाइम पे। और दोस्तों अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ये फ़ोटो के लिए दिया गया है, इसमें 20 KB से ज़्यादा आपका फ़ोटो नहीं होना चाहिए। अगर 20 KB से ज़्यादा आपका फ़ोटो होगा तो इसका फॉर्मेट तो होगा 20 KB से और 50 KB के बीच में होना चाहिए। अगर उससे ज़्यादा KB का होगा तो ये आपका नहीं होगा। इसका साइज जो होगा 3.5 सेंटीमीटर से 4.5 सेंटीमीटर हाइट इसकी होनी चाहिए। दूसरा इसका जो बैकग्राउंड है दोस्तों, तो बैकग्राउंड जो है वाइट कलर में होना चाहिए बिल्कुल, और उसमें चेहरा आपका क्लियर साफ नज़र आना होना चाहिए, आपकी नज़र बिल्कुल सामने होनी चाहिए और चेहरा आपका इसमें बिल्कुल सही दिखाई देना चाहिए। किसी तरह का बैकग्राउंड में आपका किसी भी तरह का कोई कलर वगैरह नहीं होना चाहिए, आपका सिर के ऊपर कोई कैप वगैरह नहीं होनी चाहिए इसमें किसी तरह की। और दोस्तों इसमें अगर आप करेक्शन करते हैं तो इसमें पहली बार में आपको करेक्शन करने की 200 रुपये फीस लगेगी, और अगर दूसरी बार करेक्शन करते हैं, अगर कोई गलती हो जाती है फिर हम करेक्शन करना होता है तो 500 रुपये फीस लगेगी। और तीसरी बार दोस्तों इसकी फीस, अगर हम तीसरी बार करेक्शन नहीं होगा लेकिन इसकी सारी फीस वगैरह हमें भीम ऐप या नेट बैंकिंग के जरिए आपको या किसी कार्ड के जरिए आपको पेमेंट करनी होगी। तो देखिए फ़ोटो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ जो मैंने बताया था। देखिए ये फ़ोटो को इन्होंने आकार दिया गया है, सबसे ऊपर जो फ़ोटो दिखाई है बिल्कुल करेक्ट फ़ोटो है। इस तरह का फ़ोटो आपका जो होना चाहिए बिल्कुल। इसके बाद में देखिए नेक्स्ट फ़ोटो दिया गया है इसमें देखिए बैकग्राउंड कैसे एक्स्ट्रा कलर का है दोस्तों। और इस अगले वाला देखिए तो इसमें बिल्कुल चेहरा आपका कितना बड़ा कर चेहरा अच्छी तरह से दिखाई नहीं दे रहा है। चौथे में आपने हैट लगाई हुई है, ये भी नहीं चलेगा। और पांचवा देखिए ब्लर करा हुआ है, बिल्कुल ये धुंधला धुंधला दिखाई दे रहा है, कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है। ये देखिए एक उल्टा टेढ़ा जैसे भी तिरछा, इस तरह का फोटो आपका नहीं चलेगा। ये बिल्कुल not authorise photo है। अगर आप इस तरह का फ़ोटो लगाते हैं तो आपके बिल्कुल भी आपका एक्सेप्ट नहीं होगा फार्म और रिजेक्ट कर दिया जाएगा दोस्तों। देखिए फेसिंग साइड में, यानी कि साइड में आपने चेहरा करा हुआ वो भी आपका एक्सेप्ट नहीं होगा, आपका बिल्कुल छोटा फोटो भी एक्सेप्ट नहीं होगा दोस्तों। ये सारी की सारी अगर आपने इस तरह का फार्म भरा है और इस तरह के फ़ोटो लगाए हैं तो आप भूल जाइए कि आपका फार्म एक्सेप्ट हो गया होगा, ये बाद में रिजेक्ट हो जाएगा। तो इसलिए दोस्तों ध्यान रखें, अपना फोटोग्राफ वगैरह ठीक से लगाएं और ठीक तरह से अपने फार्म को भरें और अच्छी तरह से फ़ायदा उठाएं। तो दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करें, और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। Thank you.